अपनी बात की शुरुवात एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूँ कुरुतम में दक्षिने हस्ते जयो में सव्याहित हूँ इस बात को भारत के संदर्ब में देखें तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरफ करतेवा का पाड़न किया तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली कल 21 अक्तुबर को भारत ने 1.100.000.000 करोड वेक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है इस उपलब्दी के पीछे 130 करोड देश वासियों की करतव्य शक्ति लगी है इसलिए ये सफलता भारत की सफलता है हर देश वासी की सफलता है मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बढ़ाई देता हूं साथियों सो करोड वेक्सिन डोच ये केवल एक आंकड़ा नहीं है ये देश के सामर्थ का पतिबिम्ब है इतिहास के नए अध्याय की रचना है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है साथियों आज कई लोग भारत के वेक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुनना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे है भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है उसकी सराना भी हो रही है लेकिन इस वेक्सिनेशन में एक बात अक्सर छूड जाती है के हमने ये शुरुवात कहां से की है दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वेक्सिन पर रिसर्च करना वेक्सिन खोजना इसमें दस्रकों से उनकी महारत है एक्स्परटाईज थी भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वेक्सिनेशन पर ही निरफर रहता था हम भारते मंगवाते थे इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई तो भारत पर सबाल उठने लगे क्या भारत इस वैश्वीक महामारी से लड़ पाएगा भारत दूसरे देशों से इतनी वेक्सिन खरेंदे का पैसा कहां से लाएगा भारत को वेक्सिन कब मिलेगी भारत के लोगों को वेक्सिन मिलेगी भी या नहीं क्या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोख सके बांती बांती के सवाल थे लेकिन आज ये सो करोड वैक्सिन डोश हर सवाल का जवाब दे रहा है भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोश लगाई है और वो भी मुप्त बिना पैसा लिये साथियों सो करोड वैक्सिन डोश का एक प्रभाव ये भी होगा कि दुनिया अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी एक फार्मा हप के रुप में भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है उसे और मजबूती मिलेगी पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है मैसूस कर रहा है साथियों भारत का वैक्सिनेशन अभ्यान सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास का सबसे जीवन्त उधारन है कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशंकाय व्यक्त की जा रही थी कि भारत जैसे लोकतंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा भारत के लिए, भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था कि इतना सयम, इतना अनुशासन, यहां कैसे चलेगा लेकिन हमारे लिए लोकतंत्र का मतलब है सबका साथ सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्सिन, मुक्त वैक्सिन का अभ्यान शुरुई किया गरीब, अमीर, गाव, शहर, दूर, सुदूर, देश का एकी मंत्र रहा कि अगर बिमारी भेदभाव नहीं करती, तो वैक्सिन में भी बेदभाव नहीं हो सकता इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि वैक्सिनेशन अभ्यान पर बियाईपी कल्चर हावी नहों कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो, कितना ही धनी क्यों न रहा हो उससे वैक्सिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी साथियों हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था कि हाँ जादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में आज भी वैक्सिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्सिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है साथियों किसी अभियान में जब सबका प्रयास सबका प्रयास जुड़ जाता है तो परदाम अदभूती ही होते हैं हमने महामारी के खलाब देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत बनाया फॉर्स्ट लाइन ओफ डिफेंस बनाया देश ने अपनी एक जुड़ता को उरजा देने के लिए ताली थाली बजाई दीए जलाए तब कुछ लोगों ने कहा था कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा इसी ताकत ने कोवीड वेक्सिनेशन में आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुँचाया है कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का आकड़ा पार किया है यह बहुत बड़ा सामर्त है प्रबंद का उशल है टेक्नलोजी का बहतरी निस्तमान है जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है साथियों भारत का पूरा वेक्सिनेशन प्रोग्राम विज्ञान की कोख में जन्मा है विज्ञानिक आधारों पर पंपा है और विज्ञानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुचा है हम सभी के लिए गर्व करने की बात है कि भारत का पूरा वेक्सिनेशन प्रोग्राम साइन्स बॉन, साइन्स डिवन और साइन्स बेज रहा है वेक्सिन बनने से पहले और वेक्सिन लगने तक इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइन्स और साइन्टिफिक एप्रोच शामिल रही है हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टरिंग को लेकर भी थी, प्रोडक्शन को स्केल अप करने की भी थी इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी आबादी, उसके बात अलग-अलग राज्यों में, दूरदराज इलाकों में समय से वैक्शिन पहुँचाना ये भी किसी भागी रतकारे से कम नहीं था लेकिन वैज्यानित तोर तरीकों और नए-नए इनोवेशन से देश ने इस चुनोतियों के समाधां तला से अब साधन स्पीड से संसाधनों को बढ़ाया गया किस राज्य को कितनी वैक्शिन कब मिलनी चाहिए किस इलाके में कितनी वैक्शिन पहुंचनी चाहिए इसके लिए भी वैज्यानिक फर्मिले के तहर काम हुआ हमारे देश ने कोविन प्रेटफॉर्म की जो व्यवस्ता बनाई है वो भी विश्व में आकरसन का केंद्र है भारत वे बने कोविन प्रेटफॉर्म ने न केवल आम लोगों को सहलियत दी बलकि हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया साथियों आज चारों तरब एक विश्वास है उत्सा है उमंग है समाज से लेकर एकोनामी हम हर तप्रेपर देखें है अप्टिमिजम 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 ही नजरा आपा है एक्सपर्ट्स और देश विदेश की अनेक एजन्सीज भारत की अर्थिवबस्ता को लेकर बहुत सकारात्मग है आज भारतिय कंपनियों में न सिर्फ रिकॉर्ड इन्वेस्ट्मेंट आ रहा है बलकि युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर भी बन रहे है स्टार्ट अप्स में रिकॉर्ड इन्वेस्ट्मेंट के साथ ही रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स यूनिकॉन बन रहे हैं हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं पिछले महिनों में किये गए कई सारे रिफॉर्म्स कई सारे इनिशेटिव गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉलिसी तक भारत की अर्थववस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे कोरोना काल में किसी छेत्र ने हमारी अर्थववस्ता को मजबूती से संभाले रखा आज रिकॉर्ड लिवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही है किसानों के बैंक खाता में सीधे पैसे जा रहे हैं वैक्सिन के बढ़ते हुए कबरेट के साथ साथ आर्थिक सामाजी गतिवीदिया हो खेल जगत हो टुरिजम हो एंटरेटेन्मेंट हो सब तरफ सकारात्म गतिवीदिया तेज हो रही है आने वाले त्योहरों का मौसम इसे और गति देगा और शक्ति देगा साथियों एक जमाना था जब मेडिन ये कंट्री मेडिन भो कंट्री इसी का बोलवाला था बहुत क्रेज हुआ करता था लिकिन आज हर देश वासी ये साथ्षात अनुभो कर रहा है कि मेडिन ये इंडिया की ताकत बहुत बड़ी होती है और इसलिए आज मैं आपसे फिर ये कहूंगा कि में हर छोटी सी छोटी चीज जो मेडिन इंडिया हो जिसे बनाने में किसी भारत वासी का पसीना बहा हो उसे खरीडने पर जोड़ देना चाहिए और ये सब के प्रयास से ही संबव होगा जैसे सच भारत अभियान एक जन अंदोलन है वैसे ही भारत में बनी चीज खरीदना भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना वोकल फोर लोकल ये हमें ब्यहवार में लाना ही होगा और मुझे विश्वास है सब के प्रयास से हम ये भी करके रहेंगे आप याद करिए पिछली दिवाली हर किसी के मन मस्तिश्क में एक तना था लेकिन इस दिवाली सो करोड वैक्षिन डोज के कारण एक विश्वास का भाव है अगर मेरे देश की वैक्षिन मुझे सुरक्षा दे सकती हैं तो मेरे देश का उत्पानन मेरे देश में बने सामान मेरी दिवाली और भी भव्य बना सकते हैं दिवाली के दौरान विक्री की एक तरफ और बाकी साल की विक्री एक तरफ होती है हमारी यहां दिवाली के समय तोहारों के समय बिक्री एक दम बढ़ जाती है सौ करोड वेक्सिन डोश हमारे छोटे छोटे दुकामदारों हमारे छोटे छोटे उद्देमियों हमारे रेहडी पट्रिज वाले भाईयों बहनों सबी के लिए आशा की किरन बन कर आई है चाथियों आज हमारे सामने अमरत महोत्सव के संकल्ब है तो ऐसे में हमारी ये सभलता हमें एक नया आत्म विस्वाद दिलाती है हम आज कह सकते हैं कि देश बड़े लक्षताय करना और उसे हासिल करना बखुबी जानता है लेकिन इसके लिए हमें सतत सावधान रहने की जरुवत है हमें लापरवा नहीं होना है कवज कितना ही उत्तम हो कवज कितना ही आधुनिक हो कवज से सुरुच्षा की पूरी गारंटी हो तो भी जब तक युद्ध चल रहा है हथियार नहीं डाले जाते मेरा आग्रह है कि हमें अपने त्यौहारों को पूरी सतर्था के साथ ही मनाना है और जहां तक मास्क का सवाल है कभी कभी जरा लेकिन अब तो डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रविश्च चुकी है मेरा इतना ही कहना है जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने की आदर लग गई है न बस वैसे ही मास्क को भी एक सहच स्वभाव बनाना ही होगा जिनको अभी तक वैक्सिन नहीं लगी है वो इसे सरवोच्च प्रांथिकता दें जिने वैक्सिन लग गई हैं वो दूसरों को प्रेरित करें मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब मिलकर प्रयास करेंगे तो कोरोना को और जल्द हरा पाएंगे आप सभी को आने वाले त्योवारों की एक बार फिर बहुत बहुत सुप्कामनाएं बहुत बहुत धन्यवाद